नमस्ते दोस्तों, आज हम बताएंगे कि universe से साइन कैसे मांगते हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आता है, हम मैनिफेस्टेशन जर्नी में चल रहे हैं, हम मैनिफेस्ट कर रहे हैं, लेकिन हमको ये नहीं पता ये हमारे लिए ठीक है या नहीं है। कभी कभी हम इतने कंफ्यूज होते हैं कि हमें पता नहीं होता कि universe ने हमें साइन भेजा है और हमें उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन हम इसे साझ नहीं पाते हैं। आप इस दौरान क्या कर सकते हैं, किस तरह से universe से साइन मांग सकते हैं, यहां मैं आपको अपनी ही जर्नी का एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं।
मैंने किस तरह से universe से साइन मांगे, और आज ही आज जो यह वीडियो आप सुन रहे हैं, आज ही के दिन मैंने universe से एक साइन मांगा। मुझे विद इन फाइव मिनट्स के अंदर साइन मिला। और किस प्रकार से हमें universe से साइन मांगना चाहिए, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं universe से साइन मांगने का सही तरीका। आखिर होता क्या है, जैसे मैंने किया बिल्कुल वैसे ही आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपका क्वेश्चन है आपको माइंड में क्लियर होना चाहिए कि मुझे इस क्वेश्चन के हिसाब से साइन मांगना है।
जब आप क्वेश्चन अपना क्लियर कर ले, उसके बाद में आप अपना ही कोई साइन चुने। जैसे आप चाहते हैं मुझे कबूतर दिख जाए, किस कलर का कबूतर दिख जाए वो भी आप चुन सकते हैं, या फिर मुझे कोई स्पेसिफिक एंजल नंबर दिखे, जो भी आप चुनना चाहते हैं वो आप universe से कहे। उसके बाद आप कहें कि universe मुझे चौबीस घंटे के अंदर साइन दीजिएगा, मुझे पूरा विश्वास है आप मुझे चौबीस घंटे के अंदर साइन देंगे। जैसा कि आप पहली बार करेंगे तो आप universe को टाइम मत दीजिएगा कि मुझे इतने घंटे में मिले, आप कम से कम एक दिन दीजिएगा, ठीक है। उससे क्या होगा,
आपका दिमाग फाइट नहीं करेगा। तो मैंने भी ऐसे ही किया था। अब आपको मैं बताता हूं कि मैंने universe से सबसे पहले किस तरह से साइन मांगा था। जब मैं law of attraction के नियम की बात कर रहा हूं, आपको universe से बात करने के लिए डेली प्रैक्टिस करनी होगी। मैंने भी काफी प्रैक्टिस की है, जिसका एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूं और अभी भी प्रैक्टिसेस मेरी चल रही है। कभी कभी मेरे सामने भी कुछ ऐसी परिस्थितियां आती हैं जिनको लेकर मैं बहुत कंफ्यूज हो जाता हूं। मुझे समझ में नहीं आता है कि मेरे लिए सही है या नहीं है। तो
मैंने यूं ही रैंडम जब मैं अपनी छत पर गया तो मैंने universe की तरफ देखा। मैं कुछ भी universe से बातें करता हूं या भगवान से बातें करता हूं तो मैं आकाश की तरफ देखता हूं, यानी स्काई, आसमान की तरफ देखता हूं। मैंने आसमान की तरफ देखते हुए कहा, universe मेरा ये क्वेश्चन है जो मैंने उनको क्लियर बताया, मेरा ये क्वेश्चन है, अब आप मुझे बताइए क्या ये मेरे लिए सही है या नहीं है, क्या मैं सही पथ पर जा रहा हूं या नहीं जा रहा हूं। मैंने ऐसे अपना ये क्वेश्चन रखा। उसके बाद में मैंने universe से कहा, अगर यह मेरे लिए सही है
तो आप मुझे किसी भी कलर का कबूतर दिखाइएगा।
मैंने ऐसा उनसे कहा, ये मेरी चॉइस थी कि मुझे किसी भी कलर की कबूतर दिखे। उसके बाद मैंने उनको टाइम दिया, मैंने बोला मुझे एक दिन के अंदर आपका रिप्लाई चाहिए, मुझे नहीं पता आप मुझे कबूतर किस वे में दिखाएंगे, बस मेरी आंखों को वो कबूतर दिखना चाहिए। और वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है, या वो रियल हो सकता है, उड़ते हुए दिख सकता है, या किसी कार्टून में दिख सकता है, किसी मैगजीन में दिख सकता है, किसी पिक्चर में दिख सकता है, किसी भी जगह कुछ भी कहीं पे भी दिख सकता है। मैंने ऐसा कहा
और मैं अपने कमरे में चला गया। यहां पर थोड़ा ध्यान देने वाली बात है। उसके बाद में बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रिजल्ट चेक करते हैं बार बार। अरे मुझे तो कबूतर दिखा ही नहीं, इतना टाइम हो गया, अभी तक कबूतर नहीं दिखा, इतनी देर हो गई, कब दिखेगा, टाइम तो निकला जा रहा है। ये चीज आपको नहीं करनी है। उसके बाद आप अपने कामों में लगे, जो भी आप अपनी दिन में रूटीन फॉलो करते हैं वो आप करें, अपने आप पर ध्यान दें, जो भी आप करते हैं। बिल्कुल वैसे ही मैंने किया जैसा कि हम करते हैं। मैं दोबारा ऊपर किसी काम से गया, तभी मैंने देखा कि
एक कबूतर मेरी तरफ उड़ते हुए आ रहा है। मैंने देखा और जब मुझे अचानक से याद आया, अरे मैंने तो universe से साइन मांगा था और देखिए मुझे universe ने साइन दिया, तो वो मेरे दिमाग से नेचुरली लेट हो गया। उसके बाद में universe ने मुझे अपना आंसर दिया। बिल्कुल इसी पथ को फॉलो करते करते मैं आगे बढ़ा और जब मैं आगे बढ़ा मैंने जाना यह पथ मेरे लिए एकदम राइट था। मेरा यह क्वेश्चन करना universe से बिल्कुल सही था। एग्जैक्टली, बिल्कुल आज ऐसा ही हुआ। ये मेरी आदत है पेड़ पौधों से बात करने की, फ्लावर से बात करने की, मतलब मुझे बहुत
अच्छा लगता है। इस तरह से मैं बातें कर रहा था और universe से मैंने कहा, universe क्या मैं ये सही डायरेक्शन में जा रहा हूं? और मेरा क्वेश्चन क्या था? मेरा क्वेश्चन ये था, universe मुझे बताइए जो मैं ये काम कर रहा हूं, अपने चैनल पर जो वीडियो डालता हूं, क्या सही है? मेरे जो टॉपिक्स हैं, मेरा जो कंटेंट है, क्या वो राइट है, वो सही जा रहा है? तो इस तरीके से मैंने उनसे क्वेश्चन किया। उसके बाद में मैंने उनसे कहा, अगर मैं सही रास्ते पर हूं तो मुझे कबूतर दिखाइए। अब इस मौसम में कबूतर दिखना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि
ये मौसम, इसके बाद जो मौसम आता है स्प्रिंग सीजन, उसमें कबूतर बहुत मुश्किल से दिखाते हैं। इस मौसम में तो मैंने पंद्रह दिन पहले तक भी कबूतर नहीं देखा। उसके बाद मैं वहां पर सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट खड़ा हुआ, अपने छत पर यहीं इधर उधर देखने लगा। अचानक से मेरे दिमाग से वो लटको भी हो गया, दिमाग से वह चीज निकल गई। मेरे सामने से व्हाइट और ब्लैक कलर का बहुत ही खूबसूरत कबूतर निकल कर गया। उसको देखते ही मैंने जोर से कहा, wow, this is sign, this is for me. ये मेरे लिए साइन था universe की मैं सही रास्ते पर हूं। इस तरह से मैंने उनको दिल
से तीन बार thank you, thank you, thank you
बोला, उनको धन्यवाद बोला और मैंने बोला कि सच में आप बहुत अच्छे हो, हर बार मुझे रिप्लाई करते हो एंड I love you. इस तरह से मैंने वो बोलकर वहीं से छोड़ दिया। ऐसे आपको करना है। आपका कोई भी क्वेश्चन है लेकिन किसी को हानि नहीं पहुंचने, क्वेश्चन अपने स्पेसिफिक पर्सन को लेकर, अपनी मैरिज को लेकर, अपनी जॉब को लेकर, जहां आप कंफ्यूज हैं, आपको नहीं पता कि वो पर्सन मुझे प्यार करता है कि नहीं करता, मेरी शादी होगी या नहीं होगी, मैं जो ये एग्जाम दे रहा हूं या दे रही हूं काफी बार दे चुका हूं,
क्या इस बार मैं क्लियर कर पाऊंगी या कर पाऊंगा। इस तरह के जो कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन होते हैं ना, आप universe से कर सकते हैं और आपको आंसर भी मिलते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है, जब आप क्वेश्चन करें आप डाउट में ना हो, आप उनसे बार बार यह ना देखें universe कब तक मैसेज मिलेगा, अपने आप से सेल्फ टॉक यह ना करें, मैंने तो ये क्वेश्चन किया था, मुझे तो अभी तक मैसेज नहीं आया, मुझे तो अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया, universe ने मुझे अभी तक ये साइन नहीं दिखाया। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको नहीं करने हैं। आपने पहले क्वेश्चन
किया, उसके बाद में अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपने अपना साइन चुना। Universe मेरा ये क्वेश्चन है, मुझे अब इसके अकॉर्डिंग अपना साइन मैंने बता दिया है, मुझे ये दिख जाना चाहिए चौबीस घंटे के अंदर। इस तरह से आप ये क्वेश्चन पुटअप करेंगे और इस तरह से आप अपना साइन रखेंगे और चौबीस घंटे का आप universe को टाइम देंगे। उसके बाद में आप देखना हंड्रेड परसेंट आपको कुछ ना कुछ रिप्लाई अवश्य ही मिलेगा, ज़रूर ही मिलेगा, क्योंकि होता ही ऐसे है जब आप बिजी होते हैं ना, आप रिसीविंग मोड पर होते हैं। आपको रिसीविंग मोड पर होना है तो रिसीविंग मोड आने
के लिए आपको अपनी चीज़ों के लिए थोड़ा बिजी हो जाना है, आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको ओवरथिंकिंग नहीं करनी है, आपको पॉजिटिव रहना है, अपनी चीज़ों की के लिए पॉजिटिव रहना है, अपने खुद के लिए पॉजिटिव रहना है, खुद से पॉजिटिव सेल्फ टॉक करनी है। जो मैं हमेशा हर वीडियो में यही करता हूं कि खुद से की हुई बातें ही आपकी डेस्टिनी बनती है। सामने वाली कोई भी चीज़ वो एक बार होती है, आप उसके अकॉर्डिंग अपने आप से किस तरह की बातें कर रहे हैं वह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि universe कहीं अंदर नहीं है, universe आपके अंदर के लिए आपको अपनी चीजों के लिए थोड़ा बिजी हो जाना है, आपको ज्यादा नहीं सोचना है, आपको ओवरथिंकिंग नहीं करनी है, आपको पॉजिटिव रहना है, अपनी चीजों की के लिए पॉजिटिव रहना है, अपने खुद के लिए पॉजिटिव रहना है, खुद से पॉजिटिव सेल्फ टॉक करनी है। जो मैं हमेशा हर वीडियो में यही करता हूं कि खुद से की हुई बातें ही आपकी डेस्टिनी बनती है। सामने वाली कोई भी चीज वो एक बार होती है, आप उसके अकॉर्डिंग अपने आप से किस तरह की बातें कर रहे हैं वह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि universe कहीं अंदर नहीं है, universe आपके अंदर
है, universe आपके बाहर है, universe आपके माइंड में है, universe में ही आप रह रहे हैं। तो देखा जाए हम universe का हिस्सा हैं, आप भी universe के हिस्से हैं। तो इस तरह से आप universe से क्वेश्चन करेंगे और जो साइन मिलेगा उसको आप thank you बोलकर universe को लेट को कर देंगे।
और ऐसे ही मिलते हैं लोगों को universe के साइन। मैं एक बार में रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले आप अपना क्वेश्चन चुनेंगे, आप अपना क्वेश्चन एकदम क्लियर रखिएगा, किस चीज के लिए आपको यस और नो।
चाहिए। उसके बाद में आप Universe से क्वेश्चन करिए, देना अपना एक साइन चुनिए, जो भी आपको अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग साइन देखना है। उसके बाद में आप Universe को वक्त दीजिए, चौबीस घंटे का एटलीस्ट वक्त दीजिए, आंसर आपको जरूर से मिलेगा। जब वो डिवाइन टाइमिंग पूरी हो जाती है, आप तब रिसीविंग मोड में आ जाते हैं। तो चीजों के लिए इतना ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, चीजों के लिए बिजी हो जाइए, अपने लिए बिजी हो जाइए। तो कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब तक की वीडियो पर बने रहने के लिए, मुझे सुनने के लिए आप सभी का दिल से बहुत सारा धन्यवाद।